दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel bazar ke pandit में। तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट बताने जा रहा हूं। यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट की तरफ से सुप्रीम कोर्ट ने थोड़ा सा टाइटनिंग कुछ ज़्यादा बढ़ा दी है और अब एफपीआई और एफआईआई के नॉर्म्स और ज़्यादा बढ़ सकते हैं। यहाँ पे थोड़ी देखिएगा रस्सा कसी हो चुकी है सेबी और सुप्रीम कोर्ट को लेकर, और यहाँ पे सेबी ने डिसएग्रीमेंट दिखाया है। मैं आपको शुरुआत से थोड़ा सा दिखा देता हूं जो मैं बताने वाला हूं आपको कि सेबी ने पूरी तरीके से रिजेक्ट कर दिया है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट के पैनल की जो फाइंडिंग है उसको पूरी तरीके से रिजेक्ट कर दिया है। और अब इसके बाद यहाँ पे सेबी और टाइटनिंग कर सकता है एफआईआईज को लेकर, और अगर ऐसा होगा तो देखिएगा जो बल्क में एफआईआईज वर्क कर रहे हैं उनमें से कुछ कट हो जाएंगे इंडियन stock market को लेकर। तो आप देख सकते हैं stock market को लेकर बड़ी अपडेट आ रही है। अगर आप देखेंगे यहाँ पे तो पूरी तरीके से after Supreme Court panel report in Adani case SEBI seeks to tighten FPI norm. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट की पैनल की देखिएगा फाइंडिंग के बाद और टाइटनिंग और ज्यादा टाइटनिंग आगे भी आपको होते हुए देखने को मिलेगी। The apex court देखिएगा has given the time till August 14 to complete its probe into the allegation thrown by the Hindenburg report release ना देखिएगा जनवरी। तो आप देख सकते हैं जब से रिपोर्ट आई है दो पैनल बहुत तेजी से वर्क कर रहे हैं, एक सेबी का पैनल और एक सुप्रीम कोर्ट का पैनल, और ऑपोजिशन पार्टी की भी इस पे पूरी नजर है। लेकिन जो बातें आज सामने आई हैं इनको देखते हुए आप ये मान लीजिए कि अब एफआईआईज और एफपीआईज के नॉर्म्स और टाइटन होने वाले हैं, यानी कि नेक्स्ट सर्कुलर में आपको कुछ बड़े अनाउंसमेंट देखने को मिलने वाले हैं, क्योंकि सेबी ने यहाँ पे पूरी तरीके से ठान लिया है कि कोई भी लूप होल हम नहीं छोड़ेंगे। Board has approved proposal mandating देखिएगा disclosure for certain category of FPI more than a month after court appointed expert committee to the probe. तो आपको पता है ऑलरेडी सेबी ने कई सारे इनिशिएटिव रिसेंटली लिए हैं, but the thing is Supreme Court अभी भी एग्री नहीं करता है। सुप्रीम कोर्ट का मानना है बेसिकली आज जो डिसएग्रीमेंट हुआ मैं आपको बता देता हूं, जो रिजेक्शन हुआ सेबी की तरफ से फाइंडिंग थी एफपीआई की बेनिफिशियली, बेनिफिशियल ओनर को लेकर, यानी कि आ, यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि कहीं ना कहीं से देखिएगा एफपीआई को कुछ बेनिफिट, कुछ फेवर्स दिए जा रहे हैं, जिसके कारण इस तरीके की एक्टिविटी हुई है और इतना ज़्यादा मैनिपुलेशन स्टॉक में अडानी के देखने को मिला है। SEBI said there never was any requirement to disclose the last natural person above every person owning any economic interest in FPI. तो अगर आप देखेंगे सेबी ने ये बताते हुए कहा है कि कभी इस चीज की जरूरत नहीं पड़ी थी, और आप भी देख लीजिए इस तरीके के पर्टिकुलर फैक्ट बिल्कुल बेबुनियाद हैं। तो SEBI has rejected report of the supreme court, यानी कि सुप्रीम कोर्ट के पैनल की रिपोर्ट को ही उन्होंने पूरी तरीके से रिजेक्ट कर दिया है। Appointed expert panel that the difficulties experience in identifying the beneficial owner of FPIs, यानी कि यहाँ पे ये जो मुद्दा है beneficial owner related to FPIs FIIs, तो ये मुद्दा देखिएगा परेशान कर रहा है दोनों पर्टिकुलर देखिएगा, अ, बोर्ड्स को, चाहे सुप्रीम कोर्ट के पैनल का बोर्ड हो चाहे सेबी के पैनल का बोर्ड हो। In Adani case were partly because of the repeal of the rule in 2019. In a counter affidavit filed by the market regulator, SEBI said there never was any requirement to disclose the na-, last natural person. यानी कि उनके हिसाब से 2019 के सर्कुलर के अकॉर्डिंग ऐसी कभी जरूरत पड़ती ही नहीं थी बीओएस से रिलेटेड। तो आप कैसे कह सकते हैं, आपका पैनल कैसे कह सकता है कि यहाँ पे हमने निगरानी नहीं रखी। Person above every person owning any economic interest in FPI. तो आप ये जान लीजिए ये अभी रस्साकसी 14 अगस्त तक तो चलती रहेगी, but the thing is after this particular, after this particular tragedy आप ये समझ लीजिए सुप्रीम कोर्ट की तरफ से प्रेशर बनाया जा रहा है और अब सेबी इस पे देखिएगा बड़े एक्शन लेते हुए आपको देखते हुए मिलेगा। और अगर आप देखेंगे तो पूरी तरीके से सेबी आगे चल के अब बहुत तेजी से एफआईआईज को लेकर यहाँ पे क्या करने वाला है, और ज्यादा नॉर्म्स को स्ट्रिक्ट करने वाला है, स्ट्रिक्ट करने वाला है। SEBI in a legislative capacity did away with the prohibition against any FPI having an opaque structure in 2018 and 19. तो आप देख सकते हैं उन्होंने बताया कि हमने जो भी पर्टिकुलर नॉर्म्स बनाए पूरी तरीके से क्लियर हैं और इनकी बोर्ड मीटिंग ने देखिएगा और भी ज़्यादा अप्रूव्ड कर दिए हैं additional disclosure for the last investor from the specific type of FPI. तो अगर आप देखेंगे ये आपका हो चुका है और अभी और बहुत सारी चीज़ें होने वाली हैं जो आपने देखा 50% के एसेट अंडर मैनेजमेंट और पच्चीस करोड़, पच्चीस हज़ार करोड़ से ज़्यादा के देखेगा अगर एयूएम है तो आपको एडिशनल डिस्क्लोजर देने पड़ेंगे। तो ये चीज़ देखेगा एफआईआईज को आगे चल के पेन दे सकती है, जिसका इंपैक्ट आपको एनी हाउ देखने को मिल सकता है। तो फोकस करिएगा, वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you so much.